हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। इस सेमेस्टर हम लोग जिस Company के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं Jindal Stainless Limited है। क्वार्टर वन के इसके रिजल्ट आ गए हैं, तो कैसा फाइनेंशियली अभी परफॉर्म कर रही है उसको हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। इसके चार्ट पे बात करेंगे, कहाँ पे खरीदने के लिए जाना चाहिए, क्या Target लेके आप चल सकते हैं अबव लेवल पे, और कहाँ पे स्टॉप लॉस और सपोर्ट रख सकते हैं। तो समझते हैं इस वीडियो में। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं news, dividend announcement, quarterly earning results के लिए, और काफ़ी अच्छा शेयर साबित हो सकता है ये शेयर, क्योंकि दोस्तों फाइनेंशियली हम लोगों ने इसको बहुत पहले भी बहुत बार मॉनिटर किया है, तब कंडीशन काफ़ी अच्छी थी। अभी देखते हैं कैसा रिजल्ट आया है, उसके साथ ही हम लोग आगे भी इसका प्रेडिक्ट कर पाएंगे। तो टेलीग्राम पे भी ज्वाइन करिएगा और यहाँ पे भी सब्सक्राइब करके रखिए, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। देखिए अभी एक सौ चौदह रुपये चालीस पैसे पे शेयर trade कर रहा है, Steel Sector में आ जाता है। अब जो नेक्स्ट क्वार्टर टू के रिजल्ट बताए जा रहे हैं वो पंद्रह नवंबर तक आएंगे। अर्निंग पर शेयर इसकी बहुत शानदार हो रही है, थर्टी सेवन पॉइंट सेवन दिखता है। मार्केट कैपिटल की बात करें दोस्तों तो बड़ी सी इसकी मार्केट कैपिटल भी है, और प्राइस अर्निंग रेशियो एकदम थोड़ा सा दिख रहा है तो सही जगह पे है, थ्री पॉइंट टू का दिखता है। और इसके हम लोग अगर चार्ट पे बात करें, अगर इस तरीके से देखा जाए दोस्तों तो दो सौ पे trade कर रहा था, पर अप्रैल के बाद से काफ़ी बुरी तरीके से डाउन आया है। तो मौका मिल सकता है इसकी अगर कंडीशन समझ के हम खरीदने के लिए जाएं, क्योंकि अपने बावन वीक लो के अराउंड शेयर का प्राइस इस टाइम पे हमको देखने को मिलता है। तो समझते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी इसका बहुत शानदार रहा है, पैंतालीस परसेंट है। बारह महीने की कंडीशन बहुत शानदार रही है, क्योंकि प्रॉफिट जो है वन फोर्टी वन परसेंट बढ़ा है, सेल भी पचास परसेंट से ऊपर बढ़ी है, प्रमोटर्स की होल्डिंग इसमें काफ़ी अच्छी है, रिटर्न ऑन एसेट भी काफ़ी अच्छा दिखता है, ऑल टाइम हाई two twenty five rupees तक जा रखा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयज़ भी, मतलब Company हर तरीके से काफ़ी अच्छा कर रही है। बस अभी जो फेस वैल्यू इसकी टू दिखती है, अभी जो रिजल्ट आए हैं वो थोड़े वीक आए हैं। लेट्स चेक करते हैं कि कैसे नंबर रहे हैं। तो यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा, हम जून का डाटा डिस्कस करेंगे, पिछला क्वार्टर का भी एक्सप्लेन करूंगा मैं आपको, और हम लोग लास्ट ईयर से भी कंपेयर करेंगे। तो लास्ट ईयर कोविड वाला टाइम था, पर क्योंकि महंगाई उस टाइम पे और भी हाई थी, तो मतलब Steel Sector को बाकायदा देखा जाए तो इन सभी क्वार्टरों में आपको महंगाई देखेगा दोस्तों बहुत ज़्यादा हाई थी। उसके बाद गवर्नमेंट ने जून के रिजल्ट आने से पहले ही इस पर मतलब एक्साइज ड्यूटी, एक्सपोर्ट ड्यूटी और बाकी चीज़ों का जब इन कंपनियों पे लगाया, तो उसकी वजह से आप लोगों को याद होगा जितने भी Steel के शेयर थे सब उस दिन चार पाँच परसेंट गिरे थे और उसके बाद से डाउन ही रहे थे। और ये वही दिन थे दोस्तों, ये देखिए ये जो अप्रैल में आपको दिख रहा है ना कि यहाँ से गिरावट आई है, मतलब बाईस अप्रैल के बाद, ये वही था गवर्नमेंट ने जब अनाउंस किया था कि हम लोग चेंज कर रहे हैं, वापस से इम्पोज कर रहे हैं एक तरीके से।
तो उसका इफेक्ट इन कंपनियों पे देखने को मिला था। तो इसी वजह से जून का जो डाटा हमको दिखेगा ऑपरेटिंग पाइप से प्रॉफिट से ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो आया है कंपनी को 549 करोड़ का है। स्टिल बड़ा नंबर है दोस्तों, इतनी सारी रेस्ट्रिक्शन मतलब लगाने के बाद भी, क्योंकि अगर हम लोग कोविड वाला गिना जाए दोस्तों तो कोविड में सारे क्वार्टर बहुत शानदार गए हैं क्योंकि महंगे पे बेचा है। और कोविड से पहले की बात करें तो ये आपको नंबर देखेगा तो 300 के अराउंड 200 मतलब 300 के अराउंड ही रहता था, तो ये उस हिसाब से बहुत अच्छा नंबर है। प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने 10% का मेंटेन किया इस बार और नेट प्रॉफिट में 321 करोड़ का प्रॉफिट किया है, जो कि लास्ट ईयर से मतलब लास्ट ईयर का हम जून में देखें तो 303 करोड़ था, तो उससे इस बार क्या बेटर दिखेंगे, पर पिछले क्वार्टर से कम है। तो पिछला क्वार्टर दोस्तों कुछ ज़्यादा ही अच्छा था, क्योंकि जाहिर सी बात है दिसंबर से जो मार्च में जो महंगाई बढ़ी थी वो और भी ज़्यादा थी, हाई पीक पे थी एक तरीके से, तो उस वजह से पर गवर्नमेंट ने उसके बाद इन चीज़ों पे चेंजेस किया तो उसका इफेक्ट इस पर दिख रहा है। और नेट प्रॉफिट में बात करें दोस्तों तो कंपनी वहाँ पे तो बहुत शानदार दिखेगी ही, क्योंकि कुछ भी हो जाए ग्रोथ जो है कंपनी की वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ी है। अब आप देखिए दोस्तों कहाँ पे 2000 मतलब यहाँ पे हम 20 की बात करें बस 12-13 हज़ार के करोड़ के अराउंड सेल होती थी। जाहिर सी बात है ये इंक्रीज हुआ है 2011 से अभी तक, पर ये देखिए यहाँ से जो मार्च 22 में डाटा देखेंगे आप ऑलमोस्ट डबल के अराउंड जाता है। अगर हम लोग 11 पे राउंड ऑफ करें मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डबल के अराउंड जाता है, तो ये बहुत बड़ी जंप हो जाती है। इस हिसाब से आप सोच सकते हैं दोस्तों कितनी ज़्यादा कंपनियों ने ग्रोथ किया है पिछले 12 महीने में, तो उस हिसाब से ग्रोथ अभी भी अच्छा परफॉर्म चल ही रहा है। और इसके अगर हम इन्वेस्टर को देखें तो बड़ी प्रमोटर्स की होल्डिंग है ही, और उसके बाद पब्लिक के पास 13.77%, डिवाइस के पास 5.86 आ जाता है और पब्लिक के पास जो है वो 10.27 है। तो इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में भी कहीं पे भी दिक्कत नहीं दिखती। अब इसके अगर हम चार्ट पे बात करें दोस्तों तो चार्ट पे क्योंकि इसको हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था जब से वो अनाउंस हुआ था, तो अभी इसका हम लोग लेटेस्ट डाटे पे सभी मार्क कर लेते हैं लेबल, और उसके बाद मैं आपको अपडेट करता हूँ करंटली कि किस किस लेवल पे क्या क्या नज़र आ रहा है। तो सपोर्ट जो है वो नब्बे रुपये पे दिखता है, स्टॉप लॉस आप लगा सकते हैं इस शेयर में नाइन्टी सेवन रुपीज़ एट्टी पैसे पे। खरीदने के लिए आपको जो जोन दिखाई देता है दोस्तों, जो कि बहुत अच्छी रेंज में दिखता है, वो है एक सौ तीन रुपये से एक सौ तेरह रुपये के बीच में। टारगेट हो जाएगा हम लोगों के लिए पहला, सबसे पहला हो जाएगा 153 का, क्योंकि अब हमको रिजल्ट पते लग गए हैं। उसके बाद 191 का लेके चलने वाले हैं, और जैसे ही ये दोनों अचीव होंगे हम और आगे के टारगेट ले सकते हैं। इस टाइम में शेयर डिप में है तो क्लियरली बाई करने के लिए जा सकते हैं। जो 200 से ऊपर बाई कर रखे हैं वो करंट प्राइस पे भी बाई करने के लिए जा सकते हैं, उससे उनका प्राइस जो है थोड़ा अच्छी जगह आ जाएगा, एवरेज प्राइस हो जाएगा, तो वो काफ़ी अच्छा रहेगा। यही टोटल अपडेट हो जाएगा Jindal Stainless Limited पे। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।